हेलो नमस्कार किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम आपको किसान भाइयों धान की ऐसी टॉप थ्री किस्मों के बारे में बताएंगे जो आपको प्रति एकड़ लगभग 30 से लेकर 40 क्विंटल तक पैदावार आसानी के साथ में निकाल कर दे सकती हैं। तो वह कौन सी टॉप थ्री धान की वैरायटियां हैं जो इतना ज़्यादा पैदावार आपको दे सकती हैं, जानने के लिए किसान भाइयों इस वीडियो को आप हमारे पूरा अंत तक जरूर देखिए। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को जरूर दबाएं ताकि आगे भी आपको Dhan ki kheti से जुड़ी ऐसी ही वीडियो मिलती रहें। तो आइए निचले क्रम से शुरू करते हैं किसान साथियों। नंबर तीन पर हमारी हाइब्रिड धान की जो सबसे ज़्यादा पैदावार देने वाली वैरायटी है, जो इस साल आपको सबसे ज़्यादा मुनाफा दे सकती है, इस वैरायटी का नाम है अराइज की धनी। यह किसान भाइयों पिछले कई सालों से किसान भाइयों को बहुत ही शानदार पैदावार निकाल कर देती आ रही है। यदि इसके रोपाई के सही समय की बात करें तो 20 जून से 20 जुलाई तक आप इसकी रोपाई कर सकते हैं। रोग बीमारी की बात करें किसान भाइयों तो बीएलबी के प्रति इस वैरायटी को सहनशील बनाया गया है, तो रोग बीमारी भी इस किस्म में बहुत कम मात्रा में आते हैं। पकने की अवधि की बात करें किसान भाइयों तो लगभग 140 से लेकर 145 दिन का पूरा समय यह वैरायटी लेती है। पौधे की हाइट की बात करें तो 108 से लेकर 112 सेंटीमीटर तक लगभग इसका पौधा ऊंचा होता है। सिंचाई की बात करें किसान भाइयों तो यह वैरायटी उन क्षेत्रों के लिए बनाई गई है जहां अधिक मात्रा में पानी की उपलब्धता है, क्योंकि अधिक पानी में किसान भाइयों यह वैरायटी खड़ी रहती है, गिरती नहीं है। इस वैरायटी के हम कुछ खासियत की बात करें किसान भाइयों तो इस वैरायटी में जो फुटाव है वह अन्य वैरायटियों के मुकाबले काफ़ी अधिक होता है। एक पौधे में किसान भाइयों 12 से लेकर 18 स्वस्थ कल्ले आते हैं। इसका जो धान का दाना होता है वह मध्यम पतला और भारी होता है। इसकी जो धान की बालियां आती हैं किसान भाइयों उनका साइज काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है। एक बाली में किसान भाइयों लगभग 400 प्लस दाने होते हैं। दाना इससे किसान भाइयों काफ़ी मजबूत होता है, टूटता नहीं है। चावल की क्वालिटी किसान भाइयों काफ़ी ज़्यादा शानदार है। खाने में भी इस वैरायटी को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया माना जाता है। यदि इस वैरायटी के हम उत्पादन क्षमता की बात करें किसान भाइयों तो अराइज की धनी वैरायटी आपको लगभग 30 से लेकर 32 कुंटल प्रति एकड़ पैदावार आसानी के साथ में निकाल कर दे सकती है। नंबर दो पर किसान भाइयों हमारी हाइब्रिड धान की जो सबसे ज्यादा पैदावार देने वाली किस्म है, इस किस्म का नाम है किसान भाइयों भारत की सबसे ज्यादा मशहूर अराइज की चौसठ चौवालीस गोल्ड। किसान भाइयों, भारत की सबसे ज्यादा मशहूर और सबसे ज्यादा खेतों में लगाई जाने वाली यह धान की वैरायटी है। यदि इस वैरायटी के हम कुछ खासियत की बात करें किसान भाइयों, तो इसका जो तना है वह काफी ज्यादा मजबूत होता है। विपरीत परिस्थितियों में यह जो धान की किस्म है वह जल्दी गिरती नहीं है। इस वैरायटी को किसान भाइयों कम पानी, कम देखरेख और कम लागत में सबसे ज्यादा पैदावार देने वाली वैरायटी कहा जाता है। इसकी जो धान की बालियां आती हैं किसान भाइयों, काफी ज्यादा लंबी आती हैं। सभी बालियों में 100% दाने का भराव होता है। इसके एक क्विंटल धान में किसान भाइयों लगभग 70% चावल निकलता है। इसकी जो चावल की क्वालिटी है किसान भाइयों, वह भी काफी ज्यादा बढ़िया मानी जाती है और इस किस्म में किसान भाइयों काफी ज्यादा बढ़िया फुटाव होता है। एक पौधे से लगभग 18 से लेकर 24 स्वस्थ कल्ले आते हैं। अब यदि किसान भाइयों हम इस वैरायटी के पकने की अवधि की बात करें तो यह वैरायटी मध्यम अवधि में पकती है, लगभग 130 से लेकर 135 दिन में पककर तैयार हो जाती है। साथ ही किसान भाइयों यह ऐसी धान की वैरायटी है जो हर प्रकार के मिट्टी में आपको सर्वाधिक पैदावार निकालकर देने की क्षमता रखती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें किसान भाइयों तो बैक्टीरियल ब्लाइट के प्रति किसान भाइयों इस वैरायटी को सहनशील बनाया गया है, तो रोग बीमारी भी काफी ज्यादा कम मात्रा में आते हैं। अब फाइनली किसान भाइयों यदि इस वैरायटी के हम पैदावार क्षमता की बात करें तो यह धान की वैरायटी आपको 30 से लेकर 40 कुंटल प्रति एकड़ तक पैदावार भी निकालकर आसानी के साथ में दे सकती है। नंबर वन पर किसान भाइयों हमारी हाइब्रिड धान की जो सबसे टॉप वैरायटी है, जो सबसे ज्यादा उत्पादन आपको निकाल कर देने में सक्षम है, इस वैरायटी का नाम है पायोनियर की सत्ताईस पी इकतीस। किसान भाइयों कई सालों से यह धान की वैरायटी किसानों की फेवरेट वैरायटी बनी हुई है, क्योंकि लगातार इस किस्म ने किसान भाइयों को बम्पर पैदावार निकाल करके दिया है। अब यदि इस वैरायटी के हम बीज की मात्रा की बात करें तो लगभग पाँच किलो प्रति एकड़ बीज आपको लेना पड़ेगा। रोपाई के समय की बात करें तो 20 जून से 20 जुलाई के मध्य आप इसकी रोपाई कर सकते हैं। हाइट इसकी लगभग किसान भाइयों 100 से लेकर 105 सेंटीमीटर होती है। रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो इस मामले में भी यह वैरायटी नंबर वन पर है। यह किस्म बीएलबी, झुलसा, गर्दन तोड़ रोग के प्रति इसको सहनशील बनाया गया है। पकने की अवधि की बात करें किसान भाइयों तो लगभग 125 से लेकर 135 दिन में यह वैरायटी पककर तैयार होती है। इस वैरायटी में किसान भाइयों आपको 18 से लेकर 22 स्वस्थ कल्ले देखने को मिलेंगे।
जो कि एक बहुत बड़ी बात है। यदि इस वैरायटी के हम कुछ खासियत की बात करें किसान भाइयों, तो मौसम के विपरीत परिस्थितियों के लिए इसको सहनशील बनाया गया है। इसकी लंबी बालियां आती हैं किसान भाइयों। इसका जो दाना होता है वह मोटा और वजनदार होता है और इस किस्म में किसान भाइयों अधिक मात्रा में कल्ले निकलते हैं। यदि इस वैरायटी के फाइनली हम उत्पादन क्षमता की बात करें तो 30 से लेकर 40 क्विंटल प्रति एकड़ पैदावार यह किस्म भी आपको निकाल कर दे सकती है। तो यह थी किसान भाइयों धान की टॉप थ्री ऐसी वैरायटियां जो 30 से लेकर 40-45 कुंटल पैदावार आपको निकाल कर दे सकती हैं। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।